हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज हम इस गर्मी में फैमिली होलीडे के लिए बेस्ट इंडियन डेस्टिनेशन्स का पता लगाने जा रहे हैं तो अपना बैक बैक करें अपना संग्लासिज लें और इस भयानक गर्मी में हमारे साथ इन सुन्दर प्लेसिस को देखन केंद्र है शिमला के पहाड़ों पर चारों और हर्याली बिखरी हुई है यहां की वादियां जहां देखो वहां हरे भरे पेड़ पोधे और फूलों की खुश्बु से महकती है सर्दियों में शिमला के पहाड़ बर्फ से ढख जाते हैं जो देखने में बहुत गजब लग कम नहीं है पैरा ग्लाइडिंग से लेकर मंदिर में घूमने तक मनाली में परिवार के सभी लोगों के लिए कुछ न कुछ है मनाली की खुबसूरती का हिस्सा है बर्फीले पहाड यहां की बर्फीले पहाड देखकर आप इनकी खुबसूरती में खो जाएंगे ब्यास गुमने के लिए सबसे अच्छा समय अपरेल से अक्टूबर तक का है जब यहां का मोसम सुहावना होता है हाला कि सर्दियों के महीने में बर्फी चादर से ढखे लड़ा का व्यू काफी जादा सुन्दर होता है जो इसे एक और भी खुबसूरत जगहां में बदल देता है लेहल अद्दाग सिर्फ एक डेस्टिनेशन से कहीं जादा है इस जगह पर जाने के बाद आपको काफी जादा मज़ा आएगा डार्जलिंग वेस्ट बंगाल पस्चिम बंगाल का एक हिल स्टेशन है जिसे अकसर पहाड़ियों की रानी कहा जाता है इस शहर के हरे भरे चा नाम से भी जाना जाता है इन हरे भरे ढलानों के साथ चलती है जो काफी जादा गजब लगता है ये मैदानी इलाके की गर्मी से बचने के लिए बेस्ट जगा है कूर्ग करनाट का कूर्ग जिसे कोडागू के नाम से भी जाना जाता है एक हिल स्टेशन है जो अपनी हरी भ पहरी सुन्दरता और शांत वादावरन से टूरिस्ट को आकरशित करता है अक्सर भारत का स्कोट लेंड कहे जाने वाला कुर्ग की उची उची पहाणिया विशाल कोफी के बागान शहरी जीवन की हलचल से एक ताजगी भरा आराम प्रदान करते हैं कोफी बागानों में जुटकारा पाकर यहां पर जाना कितना गजब होगा दोस्तों भारत में और भी कई सुन्दर प्लेसिस हैं जिनकी खूबसूरती देखकर आप हैरान हो जाओगे वैसे आपको इन मेंसे कौन सी जगहा सबसे जादा पसंद आई मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना इस झाल